तुला राशि वालों।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel के खास वीडियो में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं माता रानी के आशीर्वाद से आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों आज दोपहर 3:48 बजे के बाद बहुत बड़ा चमत्कार होगा। जी हां, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, इतिहास में पहली बार ऐसा चमत्कार होगा, वह भी नाग देवता का बड़ा चमत्कार, क्योंकि आज दोपहर 3:48 बजे के बाद धरती आसमान करने वाला घटना होगा। जी हां, बता दें, एक साथ दो दो बड़ी खुशियां आपकी झोली में आने वाली है। जी हां, नाग देवता आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा धमाका करने जा रहे हैं, क्योंकि आपके ऊपर नाग देवता का असीम कृपा पड़ने वाला है और साथ ही साथ माता रानी लक्ष्मी जी का भी आशीर्वाद मिलने वाला है। और यह देखकर आपके दुश्मनों का जीना हराम हो जाएगा, वह और ज्यादा जल जल कर राख हो जाएंगे। जी हां, जो लोग आपको इज्जत नहीं करते थे वह लोग भी अब आपको इज्जत करने लगेंगे, क्योंकि दोस्तों समय का खेल शुरू हो चुका है। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, इस दुनिया में सबसे ताकतवर, सबसे बलवान अगर कोई है तो वह है समय। जी हां, समय से बड़ा इस धरती पर कोई नहीं है, क्योंकि जिनका समय साथ देता है, जिनका समय अच्छा होता है, वह अगर मिट्टी भी छोटा है तो वह सोना बन जाता है। जी हां, कदर हमेशा समय की होती है और लोग इसे अपना समझ लेते हैं। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आने वाले समय में आपकी तरक्की देखकर आस पड़ोस के सब लोग कहेंगे, वाह क्या नसीब है। नसीब हो तो ऐसी होनी चाहिए जो कि दोस्तों जिंदगी में हड़कंप मचा दे। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें, आपकी किस्मत और भाग्य दोनों का साथ देता हुआ देखकर अड़ोस पड़ोस के सभी लोग आपसे चलने लगेंगे। जी हां दोस्तों, धन की देवी महालक्ष्मी की कृपा अब आप सभी के जीवन काल पर पड़ने वाली है और धन की देवी महालक्ष्मी जी के साथ साथ नाग देवता का भी बहुत बड़ा रोल, बहुत बड़ी भूमिका आपकी जिंदगी में निभाने वाला है। जी हां दोस्तों, भाग्य अब आपके सातवें आसमान में कदम रखेगी, क्योंकि भाग्य का असली खेल तो अब शुरू होगा। जो लोग देखेंगे वह लोग देखते ही रह जाएंगे। आपकी तरक्की को अब कोई नहीं रोक सकता। जी हां, आस पड़ोस की सभी लोग देखकर आश्चर्य होंगे कि आखिर इसने किया कैसे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, यह सभी पिछले किए गए अच्छे मेहनत का फल है, अच्छे कर्मों का नतीजा है। जी हां, जिंदगी में कुछ अच्छा हो या ना हो, लेकिन अगर आपका कर्म अच्छा है तो उसका परिणाम तो आपको मिलेगा ही और किसी भी रूप में मिल सकता है। इस बात को हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि ये वक्त हमें कभी-कभी परखता है, कभी हालात के रूप में तो कभी मजबूरियों के रूप में। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें, भगवान महालक्ष्मी के आशीर्वाद से कुंडली का लेखा जोखा पूरी तरह से अब आपके बदलने वाले हैं। जी हां दोस्तों, इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देख लेंगे तो दोस्तों आपका किस्मत ही बदल जाएगा, आपकी जिंदगी में चार चांद ही लग जाएगा।
जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसी खास बातें हैं जिन्हें अगर आप समय रहते जान देंगे, समय रहते इन अवसरों को पहचान लेंगे, तो दोस्तों आपका भाग्य अपने आप ही बदलने लगेगा। जी हां दोस्तों, वह कौन कौन सी बातें हैं, कौन कौन सी विशेष सावधानियां हैं, किन किन क्षेत्रों में किस प्रकार से कार्य करने से धन लाभ की प्राप्ति होगी, सभी लाभ हानि के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे और एक एक कर आप तक पहुंचाएंगे। कौन कौन से बदलाव आपके व्यापार, व्यवसाय, कैरियर, बिजनेस, आपके परिवार के जीवन में, आर्थिक जीवन में, आपके निजी जीवन में, यह सभी जानने के लिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा। दोस्तों, इस बात की गारंटी है कि आपकी समय की बर्बादी बिल्कुल नहीं होगी और आज की वीडियो में जो ज्ञान आपको प्राप्त होगा, जो जानकारी आपको मिलेगा, अगर आप इन्हें एक एक बातों को अच्छे से समझ लेंगे तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक पाएगा। जी हां, सबसे पहले जितने भी माता रानी के भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को लाइक करें और सच्चे हृदय से कमेंट बॉक्स में लिखें तीन बार जय हो नाग देवता, जय हो नाग देवता, जय हो नाग देवता। इससे नाग देवता का सीधा आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। जी हां, तो आए दोस्तों, बिना समय गंवाए वीडियो की शुरुआत करते हैं। गुरुजी के एक सुंदर अनमोल विचार से भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि एक इच्छा से कुछ नहीं बदलता, एक निर्णय से थोड़ा कुछ बदलता है, लेकिन एक निश्चय से सब कुछ बदल देता है। अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में कहिएगा राधे राधे, जय श्री कृष्ण। देखिए दोस्तों, नाग देवता के असीम आशीर्वाद से आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है। आप अपने आसपास रह रहे लोगों का भरोसा आसानी से जीत पाएंगे, जिसके कारण आपको अपने कामों को करने में समस्या होगी। आप कई योजनाओं में धन का निवेश कर सकते हैं जो भविष्य में आपके लिए अच्छे रहेगी। आप अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन करेंगे। मित्रों के साथ आप कुछ यादगार पल व्यतीत करेंगे। विद्यार्थियों को शिक्षा में एकाग्र होकर जुटना होगा, तभी वह परीक्षा में जीत हासिल कर सकेंगे। आपका कोई काम यदि लंबे समय से अटक रहा था तो वह पूरा हो सकता है। आज कोई बड़ा निर्णय बहुत ही सोच समझ कर ले, क्योंकि बड़े काम करने के लिए समय अभी उतना अनुकूल नहीं है। जी हां, आज घर पर ही रहे और शांति से समय बताएं अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपने माता पिता के साथ कुछ पल बैठे और उनके साथ समय बताएं। आपको उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जी हां, आज का दिन आपके लिए साहस और पराक्रम में वृद्धि लेकर आने वाला है।
आपकी नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी और आपकी कुछ नए लोगों से मुलाकात हो सकती है। आप कार्यक्षेत्र में अपनी मनमानी चलाने से पछताएंगे, तभी जूनियर्स को आपकी कोई बात बुरी लग सकती है। राजनीति में कार्यरत लोगों के काम का उनके साथी विरोध कर सकते हैं, जिसके कारण उनकी छवि खराब हो सकती है। आप यदि किसी बैंक, व्यक्ति और संस्था आदि से धन उधार लेने के लिए सोच विचार कर रहे थे तो वह आपको आसानी से मिल जाएगा। जीवन साथी का सहयोग बढ़ाने से आपको भरपूर मात्रा में लाभ मिलता दिख रहा है। इसलिए अगर आपकी छोटी मोटी समस्या है तो आप अपने जीवन साथी के साथ शेयर करें, क्योंकि सबसे बड़ा मित्र, सबसे बड़ा सलाहकार जीवन साथी ही होता है। जी हां, आज का दिन आपके लिए परोपकार के कार्यों से जुड़कर नाम कमाने के लिए रहेगा। जन कल्याण के कार्यों से आपको जुड़ने का मौका मिलेगा। भाग्य का साथ मिलने से आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। कोई पुराना रोग फिर से उभर सकता है। व्यक्तिगत संबंधों में आपका पूरा प्रयास रहेगा। यदि आपने किसी प्रतियोगिता में भाग लिया था तो उसमें आपको जीत मिलने की संभावना बनती दिख रही है। आप अपने धन का कुछ हिस्सा दान पुण्य के कार्य में भी लगा सकते हैं। आपको किसी पुरानी गलती से सबक लेना होगा और अगर आपसे जाने अनजाने में कोई छोटी मोटी गलती, छोटी मोटी भूल हो जाती है तो आप माफी मांगकर, सॉरी बोलकर बात को वहीं पर समाप्त कर ले तो आपके लिए बेहतर रहेगा, नहीं तो समस्या आगे बढ़ सकती है। आज का दिन आपके लिए परस्पर सहयोग की भावना लेकर आने वाला है। सेवा क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। व्यापार में आपको किसी से धन उधार लेने से बचना होगा, नहीं तो उसे उतार पाना मुश्किल होगा। आप अपने अंदर चल रही कमियों को निकालें और यदि कोई गलती हो तो उसमें आपको तुरंत माफी मांगनी होगी। नौकरी में कार्यरत लोगों को अपने बॉस की किसी गलत बात पर हां में हां नहीं मिलना है, नहीं तो बाद में कोई नई समस्या खड़ी हो सकती है। आपको संतान पक्ष की ओर से कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आपकी संतान की प्रमोशन हो सकती है या फिर उन्हें नई नौकरी लग सकती है, जिससे आपकी खुशी दोगुनी होने वाली है। आपके साथ साथ आपके पूरे परिवार के चेहरे पर खुशी की रौनक रहेगी। आज का दिन आपके लिए आत्मविश्वास से भरपूर रहने वाला है। व्यवसाय में आपको अच्छा लाभ मिलने की पूरी संभावना है। आपके कुछ महत्वपूर्ण प्रयास गति पकड़ेंगे। मित्रों और सहकर्मियों के साथ आप कोई धोखा ना करें, नहीं तो बाद में आपको उसके लिए समस्या हो सकती है। साझेदारी में काम कर रहे लोग किसी बड़ी डील को फाइनल कर सकते हैं।
आपको कुछ अनुबंधों का लाभ मिलेगा। लेन देन से संबंधित मामलों में आप अपनी बात लोगों के सामने स्पष्ट रखें, नहीं तो समस्या आ सकती है। आपका कोई विरोधी आपको परेशान करने की कोशिश कर सकता है। उनसे आपको सतर्क होकर रहना है, उनसे आपको दूरी बनाकर रहना है। श्री हाँ, क्योंकि कल के गाल में नहीं पड़ना है, नहीं तो बेवजह के आपको नुकसान हो सकता है, क्योंकि उनका काम ही है नुकसान करना। आज का दिन आपके लिए मेहनत से काम करने के लिए रहेगा। आपको परिस्थितियों को देखकर चलने की आवश्यकता है और आप किसी काम को लेकर अति उत्साहित ना हो। यदि आपने किसी जोखिम भरे काम में हाथ डाला तो आपको समस्या हो सकती है। आप अपनी मेहनत व लगन से कार्य क्षेत्र में एक अच्छी जगह बनाने में कामयाब रहेंगे। आपको किसी संपत्ति का सौदा करते समय उसके जरूरी कागजातों पर पूरा ध्यान देना होगा, नहीं तो आपके साथ कोई धोखा हो सकता है। राजनीति में हाथ आजमा रहे लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। जी हां, आज का दिन आपके लिए ऊर्जावान रहने वाला है। प्रतिस्पर्धा का भाव आपके मन में बना रहेगा। आपका कोई बड़ा लक्ष्य पूरा होने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। परिवार के सदस्यों के साथ आप कुछ समय मौज मस्ती करने में व्यतीत करेंगे। शिक्षा से जुड़े लोगों को किसी नए काम को करने का मौका मिल सकता है। माता पिता यदि आपको कोई सलाह दे तो आप उस पर अमल अवश्य करें। परिवार के सदस्यों के साथ आप कुछ समय व्यतीत करेंगे, जिससे आप पारिवारिक समस्याओं को लेकर बातचीत कर सकते हैं। आप किसी काम को लेकर उतावलापन ना दिखाएं, नहीं तो यहां पर आपको नुकसान होगा और लेने की देने पड़ सकते हैं। अगर आप कोई बड़ा डिसीजन लेने जा रहे हैं तो किसी एकांत जगह में शांति से बैठकर फिर उसके बारे में अच्छे से सोच विचार करें। इससे आपको सही निर्णय लेने में आसानी होगी। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। आप कुछ नए लोगों से मेलजोल बढ़ाने में कामयाब रहेंगे और परिवार में यदि किसी बात को लेकर अनबन चल रही थी तो वह दूर होगी और सभी एक दूसरे से नजदीकियां बढ़ाएंगे। आपको पिताजी से किसी बात को लेकर जिद व अहंकार नहीं दिखाना है, नहीं तो समस्या आ सकती है। घूमने फिरने का दौरान आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। आप अपनों के साथ आज कुछ खुशियों से भरे पल व्यतीत करेंगे। वरिष्ठ सदस्यों का आपको पूरा साथ मिलेगा। आपकी कुछ योजनाओं से आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। आज का दिन आपके लिए परस्पर सहयोग की भावना लेकर आने वाला है। सेवा क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। व्यापार में आपको किसी से धन उधार लेने से बचना होगा, नहीं तो उसे उतार पाना मुश्किल होगा। आप अपने अंदर चल रही कमियों को निकालें और यदि कोई गलती हो तो उसमें आपको तुरंत माफी मांगनी होगी।
नौकरी में कार्यरत लोगों को अपने बॉस की किसी गलत बात पर हां में हां नहीं मिलना है, नहीं तो बाद में कोई नई समस्या खड़ी हो सकती है। आपको संतान पक्ष की ओर से कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आपकी संतान की प्रमोशन हो सकती है या फिर उन्हें नई नौकरी लग सकती है, जिससे आपकी खुशी दो गुनी होने वाली है। आपके साथ साथ आपके पूरे परिवार के चेहरे पर खुशी की रौनक रहेगी। आज का दिन आपके लिए आत्मविश्वास से भरपूर रहने वाला है। व्यवसाय में आपको अच्छा लाभ मिलने की पूरी संभावना है। आपके कुछ महत्वपूर्ण प्रयास गति पकड़ेंगे। मित्रों और सहकर्मियों के साथ आप कोई धोखा ना करें, नहीं तो बाद में आपको उसके लिए समस्या हो सकती है। साझेदारी में काम कर रहे लोग किसी बड़ी डील को फाइनल कर सकते हैं। आपको कुछ अनुबंधों का लाभ मिलेगा। लेन देन से संबंधित मामलों में आप अपनी बात लोगों के सामने स्पष्ट रखें, नहीं तो समस्या आ सकती है। आपका कोई विरोधी आपको परेशान करने की कोशिश कर सकता है। उनसे आपको सतर्क होकर रहना है, उनसे आपको दूरी बनाकर रहना है श्री हाँ, क्योंकि कल के गाल में नहीं पड़ना है, नहीं तो बेवजह के आपको नुकसान हो सकता है, क्योंकि उनका काम ही है नुकसान करना। आज का दिन आपके लिए मेहनत से काम करने के लिए रहेगा। आपको परिस्थितियों को देखकर चलने की आवश्यकता है और आप किसी काम को लेकर अति उत्साहित ना हो। यदि आपने किसी जोखिम भरे काम में हाथ डाला तो आपको समस्या हो सकती है। आप अपनी मेहनत व लगन से कार्य क्षेत्र में एक अच्छी जगह बनाने में कामयाब रहेंगे। आपको किसी संपत्ति का सौदा करते समय उसके जरूरी कागजातों पर पूरा ध्यान देना होगा, नहीं तो आपके साथ कोई धोखा हो सकता है। राजनीति में हाथ आजमा रहे लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। जी हां, आज का दिन आपके लिए ऊर्जावान रहने वाला है। प्रतिस्पर्धा का भाव आपके मन में बना रहेगा। आपका कोई बड़ा लक्ष्य पूरा होने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। परिवार के सदस्यों के साथ आप कुछ समय मौज मस्ती करने में व्यतीत करेंगे। शिक्षा से जुड़े लोगों को किसी नए काम को करने का मौका मिल सकता है। माता पिता यदि आपको कोई सलाह दे तो आप उस पर अमल अवश्य करें। परिवार के सदस्यों के साथ आप कुछ समय व्यतीत करेंगे, जिससे आप पारिवारिक समस्याओं को लेकर बातचीत कर सकते हैं। आप किसी काम को लेकर उतावलापन ना दिखाएं, नहीं तो यहां पर आपको नुकसान होगा और लेने की देने पड़ सकते हैं। अगर आप कोई बड़ा डिसीजन लेने जा रहे हैं तो किसी एकांत जगह में शांति से बैठकर फिर उसके बारे में अच्छे से सोच विचार करें। इससे आपको सही निर्णय लेने में आसानी होगी। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। आप कुछ नए लोगों से मेलजोल बढ़ाने में कामयाब रहेंगे और परिवार में यदि किसी बात को लेकर अनबन चल रही थी तो वह दूर होगी और सभी एक दूसरे से नजदीकियां बढ़ाएंगे।
आपको पिताजी से किसी बात को लेकर जिद व अहंकार नहीं दिखाना है, नहीं तो समस्या आ सकती है। घूमने फिरने का दौरान आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। आप अपनों के साथ आज कुछ खुशियों से भरे पल व्यतीत करेंगे। वरिष्ठ सदस्यों का आपको पूरा साथ मिलेगा। आपकी कुछ योजनाओं से आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। यह आपके लिए एक महान दिन है। आप दूसरों को अपने विचारों और अवधारणाओं को पेश करने के लिए इस अवसर का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। हो सकता है कि आपकी मासूमियत और ईमानदारी व्यंग्य और आक्रामकता के रूप में लोगों को लगे क्यों कि लोग आपसे ज्यादा परिचित नहीं हैं, इसलिए सावधान रहे क्यों कि हो सकता है स्थितियां उस अनुपात में आपका साथ न दें। आपकी निजी और कामकाजी जिंदगी में कुछ बदलाव आने वाले हैं जिनसे आप असुरक्षित और चिंतित महसूस करेंगे, लेकिन इसे अपने ऊपर हावी ना होने दें और संतुलन बनाए रखें। कोई आपसे बदला लेने की कोशिश में है, इससे स्थिति और भी खराब हो सकती है। आज आपको यह बात समझ आ जाएगी कि केवल जीवन शैली में छोटे-छोटे बदलाव लाने भर से ही आप अधिक खुशहाल और स्वस्थ जीवन बिता सकते हैं। जिस आदत के बारे में आप जानते हैं कि यह आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक है, उसे छोड़ दिए दें। आप अपने भीतर उसे छोड़ने की ताकत महसूस कर सकते हैं। अगर आप पहले से ऐसी कोई आदत छोड़ दे चुके हैं तो अब आपको इन बदलावों का अच्छा असर अपने शरीर और मन दोनों पर दिखना शुरू हो जाएगा। आज माहौल में ही रोमांस बिखरा हुआ है। आप बहुत सारे मनोरंजक और मजेदार आदमियों के संपर्क में आएंगे और इनमें से किसी एक के साथ मुलाकात सार्थक साबित हो सकती है, जिनका संबंध पहले से बना हुआ है। वे अपने पुराने संबंध में अंतरंग डिनर या पिकनिक पर जाकर एक नई जान फूंक पाएंगे। आपका पार्टनर पिछले कई दिनों से कुछ खिंचा खिंचा सा है, लेकिन आज स्थिति में सुधार होगा। आज आप अपने वित्त के संबंध में दुविधा की स्थिति में रहेंगे। विरोधाभासी ग्रहों के प्रभाव की वजह से अलग-अलग दिशाओं में आपका अंतर्मन भागेगा। आप महंगी खरीदारी के बारे में सोचेंगे, लेकिन आखिरी समय में अंतिम निर्णय लेने में आपको मुश्किल हो सकती है। इस तरह की दुविधा आपके निवेश में भी प्रतिबिंबित होगी। यह आपके आसपास के लोगों को भी प्रभावित और असहज करेगी। प्रयास करने वाले भी पहले व्यक्ति बने और उसका श्रेय लेने में भी आगे रहे। अपने आप को ज्यादा ना थकाएं और कम महत्वपूर्ण विषयों के लिए अधिक मेहनत ना करें। दूसरों को अच्छी ना लगने वाली बातें कहकर उनका दिल ना दुखाएं। आप ऐसे ऑनलाइन ग्रुप्स में रुचि रख सकते हैं जो आपको अच्छी सेहत बनाए रखने के लिए प्रेरित करते हैं। आप उनको ज्वाइन भी करेंगे। आप अच्छा खाना खाने की सोचेंगे, लेकिन इसके बारे में अधिक ना सोचें, क्योंकि आप जब तक कठिन शारीरिक मेहनत वाला काम करके कैलोरीज खर्च कर लेते हैं तब तक चिंता की कोई भी बात नहीं है। दिन के अंत में सारा काम खत्म करके आराम की योजना बनाएं।
अगर आपको लगता है कि आपको रोमांटिक संबंध अथवा आकर्षक होने के मामले में कम आंका जाता है, तो अब समय आ गया है कि आप इस बारे में कुछ करें। यह कल्पना करने की कोशिश करें कि आप कैसे दिखना चाहते हैं और कैसे पार्टनर बनना चाहते हैं। इससे आपको यह तय करने में मदद मिलेगी कि आपको अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए किस रास्ते पर चलना है। जीवन में आने वाली हर चीज को लेकर सहज रहें। आज आपको अप्रत्याशित रूप से खोया धन मिल सकता है, जिससे आसानी से आप अपनी सभी वित्तीय प्रतिबद्धताओं को पूरा कर पाएंगे। यह आपकी वर्तमान वित्तीय स्थिति को काफी राहत प्रदान करने वाला होगा। हालांकि इस धन को बहुत बुद्धिमानी से खर्च करना होगा, क्योंकि हो सकता है कि आपका यह धन खत्म या कम हो जाए, लेकिन आपके दायित्वों का निर्वाह पूरा ना हो पाए। आपको बचत के रूप में कुछ राशि रखनी चाहिए ताकि जरूरत पड्डी आने पर वह कुछ काम आ सके। आज सावधान रहें। आपके प्रतिद्वंदी आपके खिलाफ योजनाएं बनाकर आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप आसानी से उन पर जीत हासिल कर पाएंगे। मजेदार तो यह है कि खुद उन्हें भी आपकी उपलब्धि के लिए आपकी तारीफ करनी होगी। इस गंभीर स्थिति को थोड़ा हल्का फुल्का बनाने के लिए दोस्तों के साथ कुछ समय बिताएं। अपने स्वास्थ्य की अतिरिक्त देखभाल करने का समय है। आपके अपनी समस्याओं के प्रति लापरवाह रहने से वे गायब नहीं हो जाएंगी, बल्कि समय के साथ साथ और गंभीर रूप धारण करती जाएंगी। हालांकि समय पर उनसे बचने के उपाय करके आप काफी हद तक सचमुच उनसे बच सकते हैं। आपको अपने करीबियों के सामान्य स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए। आपको किसी करीबी से संक्रमण की भी आशंका है। आपको कोई ऐसी सूचना मिलेगी जिससे आपको अपने पार्टनर के बारे में जानने में मदद मिलेगी। इससे आपका संबंध बेहतर होगा। पिछले कुछ दिनों से आपका पार्टनर उलझाने वाले और वहम में डालने वाले संकेत दे रहा है, लेकिन आज आप उनके इस व्यवहार का कारण समझ पाएंगे। इससे आपको भविष्य में अपने इस संबंध का रास्ता तय करने संबंधी फैसला लेने में मदद मिलेगी। आप चुस्त, विश्वसनीय, दृढ़ और सक्रिय हैं। ये गुण आपको किसी भी साक्षात्कार में आगे रखने में आपकी मदद करेंगे। आप आज अगर किसी भी साक्षात्कार के लिए जा रहे हैं तो अपनी शारीरिक भाषा पर ध्यान दें। आज का दिन सफेद रंग शुभ है और अपने कपड़ों के कुछ हिस्से में यह रंग पहने। वित्तीय मामलों आज औसत रहेंगे। आज आप संपत्ति खरीदने की योजना भी बना सकते हैं। आज आप जो भी कुछ शुरू करेंगे उसमें चाहे कितनी ही बाधाएं आएं, आपको सफलता मिलनी तय है। दिन के अंत तक आप दूसरों से फिर से बेहतर संबंध बना पाएंगे। अपनी प्रकृति में एक जरूरी बदलाव लाए। हर संबंध में केवल अधिकार जताने की कोशिश में ना रहें। सबको बराबरी का दर्जा दें और आपको भी बदले में सबसे प्यार मिलेगा।
आपका शारीरिक स्वास्थ्य तो पिछले कुछ समय से अच्छा है, लेकिन मानसिक तनाव बढ़ रहा है। आपको जल्दी से जल्दी इसका समाधान खोजना चाहिए। करियर संबंधी कुछ बदलाव भी आपको करने चाहिए, नहीं तो इस सारे तनाव का आपकी सेहत पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा। आप राहत के लिए कुछ तकनीक और व्यायाम अपना सकते हैं। स्वास्थ्यकर।